जय हिंद दोस्तों, सिद्धार्थ भैया के इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। एक बार अब्राहम लिंकन ने कहा था कि अगर आपको एक वृक्ष को काटने के लिए 6 घंटे दिए जाएं तो आप क्या करेंगे? अब्राहम लिंकन ने कहा कि पहले मैं 4 से 5 घंटे जो मेरी आरी है ना, जो एक्स है, पहले उसको नोकीला, चोखीला और धारदार बनाऊंगा, उसके बाद एक ही झटके में मैं उसको मार डालूंगा। मेरा कहने का मतलब यह है कि आप में से कई सारे एस्पिरेंट्स इस यूपीएससी के फॉर्म को भरा, बिना सोचे समझे भर दिया और बहुत जल्दीबाजी में भर दिया, जिसकी वजह से कुछ प्रॉब्लम्स आ गई थी आपके फॉर्म को अपलोड होने में, कुछ इंफॉर्मेशन आपने गलत भर दी थी। लेकिन कुछ ऐसे एस्पिरेंट्स भी हैं जिन्होंने वन शॉट में सब कुछ सही भर दिया। ये वीडियो उनके लिए है जो भी एस्पिरेंट गलती हो गई उनको फॉर्म भरने में, चाहे वो OTR में हो गया या फिर जो एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने में। तो प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट है, जो भी बच्चे फॉर्म अच्छे से फिल किए हैं वो इस वीडियो को ना देखें, ऑलरेडी वो पैनिक ना हो। लेकिन जो भी एस्पिरेंट्स फॉर्म को गलत भरे हैं, उनको लगता है कि नहीं कुछ ना कुछ गलत है, तो प्लीज इस वीडियो को देखिए एंड तक। लाइव मैं आपको भी बताऊंगा कि कैसे 8 स्टेप में, 8 स्टेप्स में आप इजीली अपने फॉर्म की एप्लीकेशन को आप फिर से ठीक कर सकते हैं। हर चीज चेंज हो सकती है इसके द्वारा। आज 7 मार्च 2024 है, आज से विंडो ओपन हो चुकी है। 13 मार्च 2024 तक विंडो ओपन रहेगी शाम 6 बजे तक, और आपको ठीक करना है। अब कैसे करना है ये मैं आपको अभी बताता हूं। चलिए लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। ये है, आप जाएंगे upsc.gov.in पे, आपको ये स्क्रीन मिलेगी। आप या तो ईमेल आईडी से या मोबाइल नंबर से अपना OTR register करेंगे, कैप्चा वैप्चा भर के OTP। बहुत बच्चे ऐसे कह रहे हैं कि OTP नहीं आ रहा है, तो आप अपना इंटरनेट कनेक्शन चेक करिए, आप इनकॉग्निटो मोड में चला के देखिए। ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि आप ऑलरेडी उसी OTP से जाके आप अंदर जाते हो, फॉर्म फिल करते हो, फिर आप कहते हो कि OTP नहीं आ रहा है। OTP आएगा, आप नेटवर्क चेक करिए, साइट में दिक्कत हो सकती है वो चेक करिए, ठीक है। अपना कैश वगैरह जो कुकीज है उसको डिलीट करिए। ये स्टेप 1 है। इसके बाद जब आप यहां पर डालेंगे, लॉगिन करेंगे, तो हमारा स्टेप 2 आता है। स्टेप 2 आने से पहले मैं आपको यह भी बता देता हूं कि यूपीएससी ने अभी 5 तारीख को नोटिफिकेशन जारी की थी कि भाई आप लोग जो है ये 7 मार्च से 13 मार्च तक की विंडो खुली रहेगी, ठीक है। हमने एक सेशन भी बनाया था कि लास्ट डेट जो एक्सटेंड हो चुकी है, पहली बार बहुत मुश्किल से होता है कि भाई यूपीएससी ने डेट एक्सटेंड कर दी है, तो आप अपना फोटोग्राफ, सिग्नेचर वगैरह भी आप अपलोड कर सकते हो फिर से। अब स्टेप 2 क्या है, स्टेप 2 आता है ये, जब आप OTR वगैरह फिल कर दोगे स्टेप 2 आ जाएगा। तो आप एक ऐसे एस्पिरेंट हैं जो कि फॉर्म फिल कर चुके हैं, तो यहां पर आएगा exam status part 1 part 2 completed, ठीक है, पार्ट 1 पार्ट 2 कंप्लीटेड। जो भी बच्चे पार्ट 1 कंप्लीट करके पार्ट 2 नहीं कंप्लीट किए हैं, पेमेंट नहीं किए हैं, उनका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि एक ही पार्ट भरा है उन लोगों ने, ठीक है। पेमेंट करने का ऑप्शन यहां पे नहीं है, यहां पे सिर्फ और सिर्फ आप री एडिट कर सकते हैं चीजें। ये दो आगे। अब आपको कहां क्लिक करना है, स्टेप 2 था लेटेस्ट नोटिफिकेशन पे आपको क्लिक करोगे। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे आप आ जाओगे इस पे, ये वाले पेज पे, ठीक। इस पेज पे आते से ही आपको ढेर सारी इंफॉर्मेशन दिख रही है कि आप क्या कर सकते हो, अपना पार्ट 1 का रजिस्ट्रेशन, अपनी OTR फिर से आप एडिट कर सकते हो, पार्ट 1 एडिट कर सकते हो जो कि आपके मेन एप्लीकेशन फॉर्म है। अच्छा, पार्ट 2 में भी आप कुछ एडिट कर सकते हो। क्या पार्ट 2 में आप अपना फोटोग्राफ और सिग्नेचर फिर से अपलोड कर सकते हो, आप उसको देख भी सकते हो। फिर आप अपना सेंटर का सिलेक्शन और डिक्लेरेशन दोनों ही अपडेट कर सकते हो। बहुत लोगों ने कहा है कि सेंटर नहीं चेंज हो पाएगा, सेंटर भी आप अपडेट कर सकते हो अपना फिर से, ठीक है। ये था हमारा स्टेप 3। अब आइए मान लीजिए कि आपको अपनी फोटो फिर से डालनी है, सिग्नेचर फिर से डालना है, वो कैसे होगा ये देखिए। आपने क्लिक किया एग्जाम एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है, यहां पे क्लिक किया तो आप पहुंच गए यहां पे। उससे पहले मैं आप सभी से यह बताना चाहता हूं कि भाई यूपीएससी के लिए टेस्टथॉन टेस्ट सीरीज बड़ी इंपॉर्टेंट है। मैं बार बार आपसे कह रहा हूं, जो भी बच्चे टीयर 3 टीयर 4 शहर गांव में रह रहे हैं, नॉन अर्बन शहर में रह रहे हैं, उनके लिए ये टेस्टथॉन टेस्ट सीरीज का बॉक्स बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं इतने बड़े बॉक्सेस में 50 टेस्ट सीरीज रहेंगी, जिसमें कि 35 जीएस की, 10 सीसैट की, 5 रिवीजन मॉक टेस्ट हैं। आपके साथ आंसर शीट होगी, आपके साथ OMR sheet होगी, डायरी होगी, पेन होगी, ये आपके घर तक पहुंचेगी। तो जितने दिन भी बाकी हैं यूपीएससी के एग्जाम में, आप सोचिए 50 टेस्ट सीरीज बहुत हेल्पफुल होगा आपके लिए। ये पैक हो रहा है और जय हिंद नाम का कोड, जय हिंद 17S code use करिए और मेरा नाम भी ले सकते हैं, आप कॉल कर सकते हैं अड्डा की हेल्पलाइन पे कि सिद्धार्थ भैया का वीडियो देखा है, मुझे चाहिए, आज ही चाहिए, ठीक है। अब अगला प्रोसेस हम लोग आते हैं और साथ ही में ये मैंने वीडियोस की हुई है यूपीएससी से रिलेटेड, तो अगर आप मेरी आवाज में, क्योंकि आप पसंद करते हैं मेरी आवाज को, मेरी आवाज में अगर आप कोई भी वीडियो देखना चाहते हैं तो यूपीएससी अड्डा 24/7 IAS ये टॉपिक या सिद्धार्थ भैया ये टॉपिक, सिद्धार्थ भैया इलेक्शन, सिद्धार्थ भैया ये कोई भी टॉपिक आप सर्च करना चाहते हैं, आप मेरा नाम लिख के सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो आपने अपलोड किया, अब आप देखना चाहते हैं कि भाई फोटोग्राफ और सिग्नेचर कैसा है, ये देखिए यहां पर आप देख सकते हैं अपना फोटोग्राफ, ये आपका फोटोग्राफ होगा और यहां पर होगा आपका सिग्नेचर। और क्या लिख रहा है? लिख रहा है कि अपडेट फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर। इसको आप क्लिक करेंगे तो तुरंत नया मांगेगा आपसे। बच्चे क्या करते हैं, यहां पे सिग्नेचर अपलोड कर देते हैं, यहां पे फोटोग्राफ, इससे भी फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। एक मौका आपको मिला है अब ठीक करने का। फिर से बताते हैं, यहां पर आपका डेट ऑफ फोटोग्राफ टेकन आएगा, यहां पर आपकी फोटोग्राफ आएगी और यहां पर आएगा आपका नाम, ठीक है। ये आपकी सिग्नेचर यहां पर होगी, ठीक है। अच्छे रेजोल्यूशन में आपको पोस्ट करना है। यहां लिखा हुआ है candidate upload photograph and signature, ठीक है, उम्मीदवार की अपलोड की गई फोटो व हस्ताक्षर। आई बात समझ में? साथ में आपको सेंटर चेंज करना है तो यहां देखिए एग्जाम सेंटर गौतम बुद्ध नगर नोएडा में पड़ता है। अगर आपको अपलोड अपडेट करना है सेंटर तो आप अपडेट कर सकते हैं आसपास के जगह में, ठीक है, ये भी आप कर सकते हैं। ये स्टेप 5 था हमारा, ठीक। अब आता है हमारा मेन स्टेप 6, ठीक। स्टेप 6 कहां से आ गया? स्टेप 6 आता है कि हमने अभी तक तो यहां और यहां क्लिक किया था, पार्ट 2 में यहां यहां करके चेक कर लिया था अपनी फोटो, अपनी सिग्नेचर, अपना सेंटर। अब आपको क्लिक करना है एडिट पार्ट 1, भाग 1 को एडिट करें, ये वाला। तो जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे वैसे तुरंत ये वाली इमेज आ जाएगी आपके सामने। ये एक लंबी सी पूरी लिस्ट आ जाएगी जो कि आपने भरा था फॉर्म भरते टाइम। ये है आपका OTR, ठीक। ये आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन है, उसमें जो डिटेल्स आपने भरी थी वो है, नाम आपका, have you ever change name, no, link, date of birth, ठीक है, ये रहेगा। जो भी एस्पिरेंट है उनको OTR में चेंजेस करना है तो आपको क्या करना है कि आप भैया यहां जाइए, यहां पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है, OTR को जैसे क्लिक करेंगे तो सेम फॉर्म आ जाएगा, उसको आप एडिट कर सकते हैं और चेंज कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज अब आपको बताते हैं, अब आपने एग्जाम में चेंजेस करने हैं तो आप आ जाइए, ठीक है, यहां तक आपने लिख लिया alternate mobile number, belong to category, ये सारे OTR में आपके ऑटोमेटिकली फिल हो जाते हैं। नेक्स्ट आता है मेन पेज हमारा, जिसको हम कहते हैं ये स्टेप नंबर 7। अब देखिए यहां पर लिखा हुआ है एडिट। क्या आप अपनी नेशनैलिटी, हर एक चीज एडिट कर सकते हैं अगर आपने कहीं गलती से भर भी दिया होगा। नेशनैलिटी भी एडिट कर सकते हैं, मैरिटल स्टेटस भी एडिट कर सकते हैं, किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, मतलब फिजिकली हैंडीकैप हैं, मतलब मान लीजिए कि भाई दुर्भाग्यपूर्ण कुछ हो गया, एक्सीडेंट हो गया, कैटेगरी, आप कैटेगरी भी चेंज कर सकते हैं यहाँ पे, मतलब जनरल कैटेगरी, अगर आप मान लीजिए कि आपके डॉक्यूमेंट वगैरह बड़े प्रॉब्लम हो रहे हैं EWS में या फिर जनरल OBC में, लेकिन आपको फिर भी एग्जाम देना है तो आप जनरल कैटेगरी में यहाँ पर आ सकते हैं, ठीक है। तो कैटेगरी चेंज हो जाएगी। जब आप कैटेगरी पे क्लिक करेंगे ना तो फिर अंदर चीजें चली जाएंगी, जैसे EWS certificate आपने नहीं सबमिट किया है, या फिर कम्युनिटी जो नंबर है वो आपने डाला नहीं है, किससे साइन किया था वो आपने गलत डाल दिया है, तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट वो आप सही कर सकते हैं। सेम OBC में भी है कि आपकी साइनिंग अथॉरिटी कौन थी, कम्युनिटी नंबर आपका क्या था, ये सब आप अपडेट कर सकते हैं इस वाले सिचुएशन में। क्योंकि ये जो कैंडिडेट वो जनरल कैंडिडेट है तो इसके लिए उतनी समस्या नहीं है। क्योंकि ये महिला है तो उनके लिए SC, ST, PWD और फीमेल कैंडिडेट के लिए छूट है, फीस नहीं पे लेती है यूपीएससी। अच्छा, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में भी आप एडिट कर सकते हैं, select your degree in graduation भी आप इसको एडिट कर सकते हैं। साथ में कौन से एग्जाम के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, मान लीजिए कि आप फॉरेस्ट सर्विसेज के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप यहां से चेंज कर सकते हैं, ठीक है, एडिट कर सकते हैं। फॉर which I think ये फॉर which services ये नहीं होगा मेरे ख्याल से, क्योंकि यहां पर एडिट का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। फॉर which examination आप किस परीक्षा के लिए, ये शायद नहीं होगा। और प्लीज सेलेक्ट your literature, ये नहीं होगा क्योंकि इसके सामने एडिट का ऑप्शन नहीं है। हम क्लिक करके देख सकते हैं, क्या पता यहाँ पे शायद ऑप्शन आ जाए, क्योंकि मैंने चेक किया था तो यहाँ पर आप अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। वैसे आप करोगे तो आप क्या पता चल जाएगा, ठीक है। अब आते हैं हम लोग अपनी अगले स्लाइड पे। अगले स्लाइड पे क्या कह रहा है, फोटो आइडेंटिटी कार्ड आप चेंज कर सकते हैं। आधार कार्ड मान लीजिए कि आपने अपलोड नहीं किया, गलत कर दिया, या फिर उसकी ब्लर इमेज थी, आप अपना फोटो आइडेंटिटी कार्ड डाल सकते हैं यहां फिर से। और क्या कर सकते हैं भाई, कंफर्म फोटो आइडेंटिटी नंबर, ये सब अपना आधार कार्ड नंबर आप डाल सकते हैं, प्रोवाइड आधार नंबर, ठीक है। उसके बाद upload your scanned photo identity card, आपने अपलोड कर दिया फटाक से अपना, ठीक। Please indicate your percentage at graduation, आपका कितना परसेंट था, तो जो भी 58.7 होगा तो आप 59 लिख देंगे, ठीक है। राउंड ऑफ करके 58.2 होगा तो आप 58 लिख देंगे, ठीक है। राउंड ऑफ करके आपको लिखना है यहाँ पे। नेम, नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स, आपने कौन सा कितने अटेम्प्ट दे चुके हैं आप, इसको एक्सक्लूड करके 2, 3, 4, ये आपका पांचवा है, मान लीजिए 4 दे चुके हैं तो यहां पे आप 4 लिख दीजिएगा, ठीक है। तो ऐसे आप करेंगे। अगली स्लाइड क्या है, अगली स्लाइड बात करता है सेंटर फॉर CSM examination, ठीक है। तो ये आप एडिट कर सकते हैं अपना सेंटर। लैंग्वेज कौन सा माध्यम आपका रहेगा इसको भी आप चेंज कर सकते हैं, ठीक। इसके बाद ऑप्शनल पेपर जो है वो मुझे संदेह है कि जब आप इसको एडिट पे क्लिक करेंगे तो शायद ये वाला ऑप्शन भी खुल जाना चाहिए। जब आप करोगे तो देख लेना। और अरुणाचल प्रदेश से आप आते हो या नहीं आते हो इसको भी आप एडिट कर सकते हो। तो लगभग देखा जाए तो 90% हमारा जो यूपीएससी का फॉर्म है उसमें आप एडिट कर सकते हो। और मेजरली जिसमें आपको डाउट आ रहा था फोटोग्राफ में, OBC NCL EWS certificate में, नाम वगैरह जो भी आप बोल रहे थे उसमें, तो ये सारी की सारी चीजें आप फिर से कर सकते हो। और आपके पास टाइम है, आज ही नहीं, आज से लेकर 13 तारीख तक का आपके पास टाइम है, आराम से करिए और एक ही बार मौका मिलेगा, वन टाइम, उसके बाद नहीं मिलेगा। ध्यान से करना है इसको, ठीक है। और जो बच्चे भी अभी तक नहीं किए हैं तो घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर ये पूरा एड्रेस वगैरह है, आप एड्रेस वगैरह कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। अपना एड्रेस अपडेट कर लीजिए, साथ ही में कहाँ रह रहे हैं आप, पिन कोड, डिस्ट्रिक्ट वगैरह, ये सब आप अपलोड कर सकते हैं। अब आगे आते हैं, इसके बाद लास्ट स्टेप जो आता है वो है स्टेप 8। स्टेप 8 में क्या होगा कि आपको एक समरी दे देगा कि भाई आपने जो जो एडिट किया अब तक, स्टेप 7 तक आपने जो जो चेंजेस किए हैं वो पूरी लिस्ट आ जाएगी आपके सामने। यहां लिखा हुआ है ना, ऊपर देखिए, यहां लिखा हुआ है कि please make the required changes in the application, और उसके लिए क्या करना होगा, डिक्लेरेशन साइन करनी होगी, ठीक है। सब पूछ रहा है आपसे, एक एक चीज आपसे पूछ रहा है। कंफर्म रैंडम इमेज, ठीक है, इसको आपको कैप्चा वगैरह भरना है, फिर आपको I agree पे क्लिक करना है या I do not agree, फिर से आपको एक बार चेक करना है, वो आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। एक एक चीज ध्यान ध्यान से पढ़ेंगे क्योंकि हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में दे रखा है। यदि आप अभी तक दी गई जानकारी को परिवर्तित करना चाहते हैं तो सुधार बटन पर क्लिक करें, यहां पर अपडेट करें और फिर ये कैप्चा आपको भरना पड़ेगा, ठीक है, यहां पर भरना पड़ेगा, तो आपका फॉर्म फिर से अपडेट एडिट हो सकता है, ठीक है। याद रहे एक और चीज कि मैं फिर से आपको बताता हूं कि प्रीलिम्स में आप जो जो इंफॉर्मेशन दे रहे हैं यूपीएससी को, ठीक है, वो उसकी डॉक्यूमेंट जो है वो लगेंगे मेंस में, ठीक है। फिर इंटरव्यू में आपको वो डॉक्यूमेंट्स, ये डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने होंगे, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं कहता हूं कि आप आराम से ध्यान से भरिएगा, ठीक है। फिर से टेस्टाथॉन टेस्ट सीरीज जरूर आप लोग लीजिए, मैं बार बार आपसे कहता हूं कि प्रैक्टिस जितनी करेंगे उतना आप लोगों के लिए और बेहतर होगा। और रही बात कि जो जो एस्पिरेंट कह रहा है कि मुझे OTR में दिक्कत आ रही है या फिर मेरे पापा का नाम ये है वो है, सरनेम दिक्कत आ रही है, तो आप लोग एक बार ध्यान रखें कि आपका नाम इंपॉर्टेंट है, मेन आपका नाम इंपॉर्टेंट है। यहां पर लिखा भी हुआ है कि मैट्रिकुलेशन और secondary education certificate class 10th पर जो भी आपका नाम था वही आपका नाम रहेगा, बिना सैल्यूटेशन के, mister Mrs and all. I hope अब थोड़ी सी जानकारी आपको ठीक लगी होगी, क्लियर लगी होगी। फिर भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, हमारे पास टाइम है, हम लोग जिक्र करेंगे इसके बाद में। और साथ ही में नीचे कमेंट सेक्शन में गूगल फॉर्म है, मेंटोरशिप के लिए वो फॉर्म ओपन है 2024 और 2025-26 के लिए, चाहे आप कॉलेज से हैं फुल टाइम या जॉब के साथ साथ तैयारी कर रहे हैं, मेंटोरशिप के लिए वो फॉर्म हमेशा ओपन रहेगा। ठीक है, मैं फिर से कह रहा हूं, अगर आपको अपने लक्ष्य को प्राप्त करना है तो उसके लिए दौड़िए, दौड़ नहीं पाते हैं तो चलिए, चल नहीं पाते हैं तो रेंगिए, लेकिन अपने लक्ष्य को प्राप्त करके ही रहिए। अपना बेस्ट दीजिए, 100% दीजिए, और उसमें हम कोशिश करेंगे आपके साथ रहें। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में। जल्द, जय हिंद।